Friends, welcome to all और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है गाइस। तो आज का जो वीडियो है वो tongue papillae से रिलेटेड है और टंग में जो पैपिला का इनलार्जमेंट है उस पर आज हम लोग बात करेंगे। और इस तरह के केसेस जो है पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा कंप्लेन होता है कि उनके टंग में कुछ प्रॉब्लम है या फिर टंग में जो है लाइंस बनी हुई है, टंग में दरारें हैं जो पिछले posterior lateral surface of the tongue में प्रेजेंट है। और पेशेंट जो है काफ़ी टाइम इससे सफ़र करते हैं और वो पैनिक होते हैं। इवन वो बहुत सारे विजिट्स ले चुके होते हैं और डेंटल डॉक्टर से या फिर यूँ कहें कि ईएनटी से वो दिखा चुके होते हैं। तो उन्हें लगता है कि उन्हें प्रॉब्लम है बट उनकी प्रॉब्लम को ठीक से समझा नहीं जा रहा है। तो ऐसे पेशेंट जिनको कि इंक्रीज़ हो गया है पैपिला या फिर उन्हें पैपिला में अपना सूजन दिखता है, तो इसमें ज़्यादा घबराने वाली कोई बात नहीं होती है। नॉर्मल तौर पे जो हमारे टंग में पैपिला होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं, जिसमें कि जो फिलीफॉर्म पैपिला है उसमें ज़्यादातर टेस्ट बड नहीं कंटेन होते हैं। फंजी फॉर्म पैपिला में आ, कुछ टेस्ट बड जो होते हैं वो कंटेन रहते हैं। और जो हमारा फीलीफॉर्म और फंजी फॉर्म पैपिला है ये anterior dorsum surface of the tongue में पाया जाता है। वहीं पे हम लोग बात करते हैं अदर टाइप ऑफ पैपिला की, तो जो folliate papillitis है वो हमारा posterolateral surface of the tongue पे पाया जाता है। और जो हमारा सरकमवैलेट पैपिला है तो वो dorsum surface of the tongue पे राउंड राउंड स्ट्रक्चर्स जो होते हैं वो पाए जाते हैं। तो जब भी माउथ के अंदर किसी भी प्रकार का आ, कोई केमिकल इरिटेशन हो या कोई इन्फेक्शन हो तो ये पैपिला इनलार्ज होते हैं और कई बार वो रेडिश भी हो जाते हैं। तो रेडनेस और इन्फ्लामेशन जो है इस पैपिला में होता है। तो ऐसा होता क्यों है? तो ऐसे पेशेंट जिन्हें कि smoking की हैबिट है या फिर वो क्रोनिक स्मोकर हैं, तो वहाँ पे जो केमिकल रिलीज होता है और जो हीट अंदर जनरेट होता है माउथ के अंदर, तो वो जो है केमिकल इरिटेशन के कारण जो पैपिला है जो सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं वो आपका folliate papillitis है। तो folliate papillitis में क्या होता है, इन्फ्लामेशन हो जाता है और रेड हो जाता है वो एरिया, और पेशेंट जो है बार बार मिरर में देखते हैं कि उन्हें कुछ प्रॉब्लम है, कहीं ये कैंसर तो नहीं है। तो ऐसा नहीं सोचना है, ये कैंसर नहीं होता है, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट के मैसेजेज आते हैं कि मैम आप इतना बताएं तो सही कि ये कैंसर तो नहीं है। तो मैं यही बताना चाहती हूँ कि ये कैंसर नहीं है। आ, कई बार कुछ केसेस में ये हैबिट एसोसिएटेड होते हैं, जिसमें कि मोस्ट कॉमन smoking होता है, और उसके अलावा जो गुटखा च्यूअर होते हैं उनमें भी ये देखा गया है। और यूँ कहें कि जिन पेशेंट्स को हैबिट की प्रॉब्लम नहीं है, मीन्स वो किसी भी प्रकार के tobacco हैबिट से एसोसिएटेड नहीं होते हैं, तो ऐसे पेशेंट में जो है ये न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी के कारण हो सकता है या ऐसी फीमेल्स जो कि प्रेगनेंसी में हैं या फिर जस्ट अभी बेबी डिलीवर हुआ है, तो फिर ऐसे पेशेंट्स में जो है आम तौर पे देखा गया है कि जो डेफिशिएंसी न्यूट्रिशनल की बनी हुई होती है, चाहे वो आयरन डेफिशिएंसी हो या फॉलिक एसिड डेफिशिएंसी हो या यूँ कह लें कि बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी हो, तो बहुत सारे न्यूट्रिशनल सपोर्ट जो है वो हमें रिक्वायरमेंट होता है बॉडी को अच्छे तरीके से फिट रखने के लिए। तो जो भी लोग इससे ग्रसित होते हैं तो इसके लिए जो इलाज है उसको दो तीन तरीके से हम लोग जज करते हैं कि पेशेंट का इवेलुएशन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि पेशेंट किस कैटेगरी में आता है, क्या वो हैबिट एसोसिएटेड है या फिर वो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी से ग्रसित है या फिर वो किसी इन्फेक्शन से ग्रसित है। इन्फेक्शन की हम जब बात करते हैं तो यहाँ पे जो मोस्टली जो होता है फंगल इन्फेक्शन जो है पेशेंट को हो सकता है और पेशेंट में ऐसा जो papillitis है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, जिसे हम लोग लिंगुअल papillitis कहते हैं या folliate papillitis कहते हैं। तो इस तरह के जितने भी प्रॉब्लम है उनको cure करने के लिए जो है मेडिसिन अवेलेबल होता है। प्लस मेडिसिन पे जब हम बात करते हैं तो न्यूट्रिशनल सपोर्ट में आप बी कॉम्प्लेक्स ले सकते हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा जो मेडिसिन है आपके इवेलुएशन के हिसाब से डॉक्टर सेलेक्ट करेंगे और जो भी आपका कंडीशन रहेगा उसको देख के विजुअलाइज़ करने के बाद ही आपको मेडिसिन जो है प्रिस्क्राइब किया जाता है। और एक और चीज़ है जो कई बार क्या होता है पेशेंट के जो पैपिलाज हैं उसमें रैग्ड सरफेस अपीयर होते हैं। रैग्ड सरफेस का मतलब होता है कि वहाँ पे कट सरफेस दिखना, कट मार्क दिखना, तो फ्रैंक कट नहीं होता है, इसमें जो भी कट आपको दिखेंगे वो एक लाइंस की तरह दिखेगा। तो ऐसे पेशेंट जिसमें कि रैग्ड सरफेस हैं तो उन्हें जो है आ, हो सकता है कि जो शार्प एज हो टीथ के उस रीजन में वो इम्पिंज हो रहे हों, या कई बार पेशेंट के जो टंग है वो इनलार्ज होते हैं, तो उस केसेस में भी क्या होता है कि पेशेंट का जो है वहाँ पे इंडेंटेशन अपीयर होता है। तो उसके लिए ज़्यादा पैनिक नहीं होना है, उसके लिए आपको आ, किसी भी डेंटल सर्जन के पास जाके स्मूथनिंग ऑफ योर टीथ यानी grinding of your sharp cusp ये आपको करवाना है, और जो भी प्रॉब्लम एसोसिएटेड है उसको विजुअलाइज करके जब आप मेडिसिन लेंगे तो ये कंप्लीट cure हो जाता है। और इसमें बहुत ज़्यादा परेशान और पैनिक नहीं होना है। अगर आप स्मोकर हैं तो आपको हैबिट क्विट करनी होगी, या गुटखा च्यूअर हैं तो हैबिट क्विट करनी होगी, तब जो दवा आप खाएंगे तो फिर वो रिज़ल्ट अच्छे आएंगे। तो इस तरह से, और जैसे कि आप डाइट में जो है डाइट को इम्प्रूव करना वो भी बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है उसको सपोर्ट करने के लिए जो है हम लोग मेडिसिन देते हैं, तो उसके साथ आपको डाइट भी इम्प्रूव करना है। तो डाइट में आप जो है जो लाइकोपिन रिच डाइट है, जैसे कि पका हुआ पपीता, टमाटर या फिर विटामिन ए जो गाजर में होता है, तो इस तरह से आप और जैसे कि एनीमिक पर्सन जिनमें कि आयरन डेफिशिएंसी के कारण कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो उनके लिए बीट रूट भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो इस तरह से जो डाइट है उसको आप एज ए सैलेड कंसीडर करें। दिन में दो बार आप सैलेड का इस्तेमाल कर सकते हैं और जो आपका न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है वो पूरा हो जा जाएगा। और जो भी मान लीजिए किसी को फंगल इन्फेक्शन है तो फंगल इन्फेक्शन के लिए हम लोग ट्रीट करते हैं, या फिर अगर कोई ट्रॉमेटिक बाइट है तो उस बाइट को करेक्ट करना प्रायोरिटी बेसिस पे होता है। और इस तरह से तीन चार ऐसे फैक्टर हैं जो कि papillitis को आ, के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और इसको cure करने के बाद ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाता है। तो आज का वीडियो यहीं तक था गाइज़। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। Thank you so much for watching and if you like please share and subscribe my channel. Thank you.